नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UGC NET/JRF exams जो December 2019 का solved paper है और ये पार्ट इसमें ए है और टोटल पार्ट देखा जाए तो ये पार्ट 215 है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। हाँ, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाकर इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं इसमें क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व पुरा पाषाण युग से संबंधित है? पूर्व पुरा पाषाण युग से, तो इसमें आंसर हो जाएगा A, Homo habilis. Homo habilis. Question number दो है, निम्नलिखित में से कौन सा पूरा पाषाण से संबंधित है? पूरा पाषाण इसमें पूछा है, तो ये संबंधित है एस्यूली हस्त कुठार, यानी डी आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से कौन सा मध्य पाषाण युग का प्रतिनिधित्व करता है? मध्य पाषाण युग पूछा है तो ये प्रतिनिधित्व करता है सूक्ष्म पाषाण। आंसर होगा डी, सूक्ष्म पाषाण। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से कौन सा नवपाषाण युग से संबंधित है? इसमें होगा आंसर आपका सी, खाद्य उत्पादन। खाद्य उत्पादन जो है नवपाषाण युग से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पांच है, निम्नलिखित में से कौन सा अस्थाई निवास का घोतक है? तो अस्थाई निवास का घोतक है इसमें पूछ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, स्थिरतावाद या सेंटेजिम इसको बोलते हैं इंग्लिश में, सेंटेजिम। अब क्वेश्चन नंबर छह सुमेलित करने के लिए चलिए इसको सुमेलित करते हैं। हड़प्पा संस्कृति ये तांबा तकनीकी से संबंधित है, यानी ए का टू। अब ए का टू देखिए ए और सी दोनों में दिया है। इसके बाद आगे मिलाते हैं आर्य, तो ताड़ीदार पहिया, ए का टू और बी का वन, तो इसमें आंसर आपका एक होगा सी। इसके बाद गौतमी पुत्र, तो ये सातवाहन, श्रवण बेलगोला जैन धर्म से, इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर छः है, इंग्लिश हिंदी दोनों में इसमें दिया है, ओरिजिनल पेपर है ये।
क्वेश्चन नंबर सात है, छः तक था इसमें, हम्म, छः हो गया। क्वेश्चन नंबर सात, ये भी सुमेलित करने के लिए चलिए इसको सुमेलित करते हैं। अयस, तो अयस जो है संस्कृत शब्द है या संस्कृत भाषा। एस, एस जो है लैटिन शब्द है, यानी ए का टू और बी का वन, इसमें दो है ए और सी में। इसके बाद आयरी, आयरी जो है अवेस्ता, ईरानी जिसको बोलते हैं। इसके बाद आयरन, यानी सी का फोर दे दिया है इसमें, ये वाला इस, इसमें आंसर होगा। और आयरन तो इंग्लिश है। इस प्रकार ये सुमेलित है, यानी ए आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर आठ है, सुमेलित करने के लिए चलिए इसको भी सुमेलित करते हैं। वज्जी वैशाली, वैशाली की राजधानी या वज्जी की राजधानी या वज्जी नगर किससे संबंधित था? वैशाली से। चेदी शक्तिमती, वत्स कौशाम्बी, कुरु इंद्रप्रस्थ। इस प्रकार ये सुमेलित है। तो चलिए देखते हैं, ए का थ्री दिया है तो ए का थ्री केवल इसमें बी है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, सुमेलित करने के लिए इसको भी सुमेलित करते हैं। तीर्थाकर, तीर्थाकर जो है जैन धर्म से संबंधित थे, यानी ए का टू, तो ए का टू केवल इसमें यही है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। इसके बाद कथा सरित सागर, सोमदेव, बोधिसत्व, बौद्ध धर्म, कथा, बृहत कथा मंजरी, क्षेमेंद्र। क्वेश्चन नंबर दस है, सुमेलित करने के लिए इसको भी सुमेलित करते हैं। त्रिरत्न, तो त्रिरत्न जैन धर्म से संबंधित है। जातक बौद्ध धर्म से, ए का टू और बी का वन, तो दो ऑप्शन है इसमें बी और डी वाला। इसके बाद मुद्रा राक्षस विशाख दत्त, यानी सी का फोर, ए का टू, बी का वन, सी का फोर। इसके बाद कथा सरित सागर सोमदेव, इसका आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कथन और कारण से आ गया क्वेश्चन, देखते हैं कथन और कारण से। अभी कथन दिया है इसमें, वैदिक दर्शन में सर्वहिताय सर्वसुखा की अवधारणा सफल मानव जाति के कल्याणार्थ है, और तर्क दिया है इसमें, इसका उद्देश्य सकल मानव जाति के भलाई के लिए कार्य करना है। तो इसमें देखिए ए और आर दोनों सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ए और आर इसमें दोनों सही है।
क्वेश्चन नंबर बारह है, कथन दिया है, अभी कथन, बौद्ध धर्म में बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की अवधारणा में लोगों की बहुसंख्या में कल्याण की कामना है और तर्क दिया है इसका उद्देश्य लोगों की बहुसंख्या की समस्याओं को निपटाना है। तो इसमें देखिए ए सही है लेकिन इसमें आर गलत है, तो ए सही है आर गलत है, तो इसमें आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर तेरह है, ये भी कथन कारण से है। अभी कथन दिया है कुषाण काल पुरातन भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग है और तर्क दिया है इस काल के अंतर्गत सर्वपक्षीय उन्नति हुई। तो इसमें देखिए ए गलत है और आर इसमें सही है, इसका आंसर हो जाएगा आर सही है परंतु ए गलत है, तो इसका आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अभी कथन दिया है भारतीय सामंती व्यवस्था में कृषि उत्पादन को हतोत्साहित किया और कारण दिया है सामंती व्यवस्था इसकी विरोधी थी। तो इसमें देखिए आर इसमें भी सही है, आर और ए जो है इसमें गलत है, तो इसका भी आंसर हो जाएगा आर सही है और ए गलत है, बी इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अभी कथन दिया है पुलकेशिन द्वितीय ने हर्ष को हराया, कारण दिया है या तर्क दिया है वह उत्तरी भारत में अपने राज्य का विस्तार करना चाहता था। इसमें देखिए ए और आर दोनों सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ए और आर दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अभी कथन दिया है इसमें विशाल और कुशल सेना होते हुए भी बलबन ने सीमा के विस्तार का प्रयास नहीं किया और तर्क दिया है तुगरिल के विद्रोह को दबाने में उसका ध्यान पूर्णतः केंद्रित हो गया था। देखिए इसमें ए सही है, आर गलत है, इसका आंसर हो जाएगा ए सही है, आर गलत है, सी इसका आंसर होगा, ए सही है लेकिन आर गलत है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न में से कौन सा सुल्तान अशोक स्तंभ को दिल्ली लाया? तो वो सुल्तान था फिरोज शाह तुगलक। क्वेश्चन नंबर अठारह है, किस एकमात्र दक्षिण राज्य ने दक्षिणी राज्य ने अलाउद्दीन की सार्वभौमिकता स्वीकार नहीं की? तो वो दक्षिणी राज्य कौन था जो अलाउद्दीन के कब्जे में नहीं आया था? तो वो था पांड्य राज्य। आंसर होगा ये पांड राज्य। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, किस ग्रंथ में अमीर खुसरो ने कुतुबुद्दीन मुबारक शाह के शासनकाल की राजनीति और सामाजिक दशा का वर्णन किया है? तो ये दशा का वर्णन किया है नूह ए सिपेहर, नूह ए सिपेहर में। क्वेश्चन नंबर बीस है, बहमनी राज्य में सदर ए जहां किस विभाग का प्रमुख होता था? तो सदर ए जहां बहमनी राज्य में धार्मिक तथा न्यायिक विभाग का प्रमुख होता था। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्नलिखित का सही कालक्रम क्या है? सही कालक्रम पूछा है तो सबसे पहले किताबुल हिंद लिखा गया था एक नंबर पर, यानी दूसरा, दूसरा में केवल एक ही आंसर आपका होता है बी। इसके बाद चौथा था तबकाते नासरी, इसके बाद मुंतखब उल लुबाब, और चौथा पर था, तीसरा था ये, और चौथा पर था मुंतखब उल तवारीख। तो इसका आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्नलिखित में से वास्को डिगामा ने किस बंदरगाह की यात्रा की थी? तो ये बंदरगाह था कालीकट का। क्वेश्चन नंबर तेईस है, कथन से कथन दिया है, सूफी व्यवस्था में चिश्ती सिलसिला का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्थान था, और कारण दिया है सिलसिला का प्रभाव क्षेत्र राजस्थान, पंजाब, बिहार, बंगाल, उड़ीसा और दक्कन था। इसमें देखिए ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, मेवाड़ के महाराणा प्रताप का जून पंद्रह सौ छिहत्तर में होने वाला मुगलों के विरुद्ध संघर्ष को अबुल फजल ने कौन सा युद्ध कहा था? तो कौन सा युद्ध कहा था जो पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था? तो वो युद्ध कहा था कम खमनोर का युद्ध, खमनोर। आंसर हो जाएगा इसका खमनोर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, कथन कारण से कथन दिया है, पांच वर्ष के सीधे प्रशासन और प्रयोगों के पश्चात अकबर ने उत्तरी भारत की भूमि मनसबदारों को प्रदान की, और कारण दिया है नई व्यवस्था से अकबर के खजाने में राजस्व की वृद्धि हुई। तो इसमें देखिए ए और आर इसमें दोनों गलत है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ए आर दोनों इसमें गलत है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए, और अगले क्वेश्चन जो है कल जो अपलोड होगा इससे आगे छब्बीस से शुरू होगा। तो ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।